नमस्कार दोस्तों, आज सबसे बड़ा काम करने वाले हैं, इसलिए हमारा सेटअप भी पूरा बदला हुआ है क्योंकि हम इसे करने वाले हैं रीसेट। लेकिन मैं खुद हमेशा मना करता हूं कि कभी भी किसी ब्रांडेड router को रीसेट नहीं करना चाहिए, और नॉर्मल आप लोकल ब्रॉडबैंड भी चल रहे हैं तब भी, क्योंकि वो पूरे कनेक्टेड होते हैं डिवाइस आपस में, तो वहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि पूरी सर्वर कनेक्टिविटी, आईपी आईपी सब कुछ चेंज हो जाते हैं। लेकिन आज मैं रिस्क लेने वाला हूँ, क्या इसका आपको मेनली मैं यहाँ पे आपको मेन कनेक्टिविटी दिखाऊं तो ये ये जो है हमारा वो आनंद एयर फाइबर है, और अभी आप कनेक्टिविटी देखेंगे तो यहाँ पे ये कनेक्टिविटी चल भी रही है क्योंकि इसके पीछे हमने स्विचर लगा रखा है। तो यहाँ पे मेनली तीन वायर आती हैं, ये main outdoor unit, main power और ईथरनेट केबल। तो ईथरनेट केबल को हटा देंगे, जो कि हमारी इंटरनेट कनेक्टिविटी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन क्या हम इसे रीसेट कर सकते हैं? तो यहाँ पे जो एक छोटा सा आपको डॉट दिखाई दे रहा होगा, इसी में हमें रीसेट के लिए एक छोटी सी पिन की रिक्वायरमेंट होगी। और उसके बाद ये जो ग्रीन लाइट जल रही है, ग्रीन लाइट का मतलब साफ तौर पे ये होता है कि router कनेक्टिविटी प्रॉपर चल रही है, मतलब रिचार्ज वीचार्ज सब कुछ है और इंटरनेट एक्सेस हो रहा है। लेकिन ये रीसेट होगा तो ये लाइट ब्लिंक करने लगेगी। लेकिन आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, आप भी Jio AirFiber लगवाना चाह रहे हैं तो इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, हज़ार रुपये में बुक कीजिए। ये डिवाइस हो गया, आउटडोर यूनिट हो गई और फोर के सेटअप बॉक्स और मल्टीपल ओटीटी बंडल सब आपको देखने के लिए मिल जाते हैं और सिर्फ हज़ार रुपये में बुक कर सकते हैं। और तब आपके घर में लग जाए तब आप बाकी पेमेंट कीजिए। सिक्स मंथ के लिए मैंने भी ले रखा है, लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा डर है क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मेरे कोई मतलब जियो की बात करूँ, एयरटेल की बात करूँ, रीसेट मारूंगा तो वहाँ पे थोड़ा सा इशू चल रहा है मुझे, तो शायद रीसेट मारने के बाद वो ठीक हो जाए। लेकिन इसका आईडी पासवर्ड किस तरीके से चेंज होगा, क्योंकि सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा तो वहाँ पे सब कुछ जिन जिन डिवाइसों में कनेक्ट कर रखा है वो सब कुछ चेंज हो जाएगा। तो देखते हैं किस तरीके से क्या इफ़ेक्ट देखने के लिए मिलता है। तो वैसे तो कुछ खास नहीं करना मुझे यहाँ से। तो ये मेन वायर है, ईथरनेट केबल निकाल ली, हमेशा निकाल लेना चाहिए। और ये जो ब्लिंक हो रही है light, that means internet connectivity चल रही है। तो यहाँ पे जैसे मैं इसे करूँगा, हल्की सी फीलिंग आई कि हाँ बटन है, तो मैं इसे डायरेक्टली यहाँ से एंड एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस चालीस चालीस। मतलब ये तो मैं दबाया हुआ हूँ अभी और यहाँ पे रीसेट नहीं हुआ है। क्या इसका reset button वर्क नहीं करता है?
सच में यहाँ पे तो फ़िलहाल मैंने उसे ओ मैंने छोड़ा है, शायद मुझे पहले छोड़ देना चाहिए था। तो यहाँ पे अब रीसेट लाइट और ये जो इंडिकेटर लाइट है वो कंटिन्यू जल रही है। तो यहाँ पे ईथरनेट कनेक्टिविटी और पावर दोनों दिखा रहा है। तो अब सारी इंटरनेट कनेक्टिविटी जो मैंने मेनली दे रखी थी वो सब कुछ बिगड़ चुकी है। लेकिन एक अच्छी बात ये रहेगी, जो भी आईपी से रिलेटेड मैंने काम कर रखा है इस router पे वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि इसका आईपी डिफ़ॉल्ट है one nine two dot one six eight dot three one dot one. तो यहाँ पे मैं इंटरनेट कनेक्टिविटी अब स्टार्ट कर सकता हूँ शायद, लेकिन अभी मुझे ये डाउट है कि क्या ये प्रॉपर वर्क कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। ओह, तो यहाँ पे तो ये हो गया कंप्लीट। अब जानते हैं इसके आईपी किस तरीके से वर्क करेंगे। तो दोस्तों फाइनली हमने रीसेट कर लिया है। एक्चुअली इसमें कुछ चेंज इस वजह से नहीं हुआ क्योंकि अपने सर्वर से कनेक्ट हुआ और जो मेरे मेनली था आनंद एयर फाइबर सिक्स जी वही रहा। मतलब यहाँ पे जो मतलब एस एस I D होती है वो चेंज नहीं हुई है। लेकिन मैं स्पीड टेस्ट करना चाहूँगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं वाईफाई सिक्स टेक्नोलॉजी के साथ आता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो फ़िलहाल आपको मोबाइल स्क्रीन दिख रही होगी। तो जो हमारा थर्टी एम बी पी एस का कनेक्शन है, क्योंकि यहाँ पर रीसेट हुआ है अभी, तो स्पीड डाउन रह सकती है, लेकिन उम्मीद है मुझे कि एटलीस्ट थर्टी एम बी पी एस तक पहुँच जाएगा। मतलब 25 एम बी पी एस तक वो पहुँचनी थी। और अपलोडिंग स्पीड भी आपको स, मतलब सही देखने के लिए मिल जाती है। तो मतलब आप रीसेट कर सकते हैं, कोई भी इंटरनल आपने चेंज कर दिया है तो रीसेट करके वो ठीक हो जाता है। लेकिन एस एस I D और जो पासवर्ड है वो सेम रहता है जैसे कि आपने प्रीवियस छोड़ा था, क्योंकि ये पूरा क्लाउड बेस्ड सिस्टम है तो वहाँ पे सिर्फ इंटरनल सेटिंग चेंज होती है, वो फटफट जल्दी से कनेक्ट करके वो नॉर्मल हो। इसी वीडियो के नीचे जियो एयर फाइबर डिटेल आ रहा होगा, बाकी सारे रिलेटेड वीडियो आप वहाँ पे भी देख सकते हैं। बहुत कुछ काम की वीडियो आपको देखने के लिए मिलेंगी। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।